Hi everyone, welcome to another blog, welcome to another day and welcome to my home. ये है मॉर्निंग का सीन। पहले सारा काम ख़त्म कर लेती हूँ और फिर मैं जाती हूँ किचन में खाना बनाने। सुबह मुझे थोड़ा हल्का फुल्का खाना बनाना होता है। हल्का फुल्का मतलब लंच बनाना होता है। एक बार मेरे हस्बैंड के लिए वो रोटी सब्ज़ी ऐसे कुछ लेके जाते हैं और वो राइस नहीं लेते, तो वो मैं बना के दे दी हूँ। सुबह का शूट नहीं होता क्योंकि वो बहुत हड़बड़ी होता है, कभी कभी मैं दिखाऊंगी ज़रूर। और यहाँ पे रिशु ने सारा फैलाया है तो वो सब क्लीन कर देती हूँ, अपने जगह रख देती हूँ अरेंज करके, क्योंकि मेड आएगी जो काम करेगी, तो इसीलिए पहले वो सब काम ख़त्म कर लेती हूँ। यहाँ पे रिशु मेरा काम कर रही है, सारे अंगूर तोड़ के रख रही है। ये यही काम कर लेती है, अंगूर जैसे खरीद के लाओ ना वो ग्रेप्स ग्रेप्स करेगी और सारा तोड़ के रख देती है। सो वो वही कर रही है, उसको बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ रिशु का डोसा। उसके लिए मैंने डोसा बनाया, उसको खिलाऊंगी, वो खेलने लगेगी तो मैं खाना बनाऊंगी अपना। तो ये देखिए कितना पतला मैंने बनाया है। और इसका जो बैटर रेडी करने के लिए मैंने प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया था कि मैंने कौन सा कितना पोर्शन लिया है। और देखिए कितना क्रिस्पी और थीन बना है, आप लोग ज़रूर ट्राई करना। मल्टीग्रेन है लेकिन बहुत अच्छा लगता है। सो अब सारा काम करके मैं आ गई हूँ किचन में। यहाँ पे मैं बना रही हूँ तुरई की सब्ज़ी। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में हल्का सा थोड़ा सा ऑयल लेना, उसमें मस्टर्ड सीड्स, गार्लिक और मिर्ची डाल देना। थोड़ा सा भुन जाए, ब्राउन हो जाए तो फिर आप तुरई काट के, आप इसको क्या बोलते हो बताना, ये तुरई है, इसको काट के मैंने धो के रखा था, यही आप डाल देना। सिंपल सा एक सब्जी है, बहुत टेस्टी लगता है। जो लोग वेट लॉस कर रहे हो उनके लिए तो बेस्ट है। फिर इसको थोड़ा सा हम भुनेंगे और नमक डाल के हम ढक के रख देंगे। ये हमारे घर में बहुत बनता है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। बहुत सिंपल, बहुत यम्मी रेसिपी है, ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ता। और ऑयल एकदम कम डालना क्योंकि ये जितना हम तुरई लिए हैं वो बहुत कम हो जाता है क्वांटिटी में जब पक जाएगा ये, मतलब वन पोर्शन हो जाएगा फोर पोर्शंस का बिल्कुल। सो इसीलिए इसमें नमक भी आपको कम डालना है। और इसमें से बहुत ज़्यादा पानी निकलता भी है। ये देखिए थोड़ी देर बाद आप देखोगे नमक डालने के बाद तो इसमें से बहुत पानी निकलता है, तो पानी नहीं डालना इसमें। और इसको सीम में ऐसे थोड़ा सा मीडियम ये में डाल रख रख देना, तो ये पक के इतना सा हो जाएगा। इसीलिए नमक अकॉर्डिंगली डालना और ऑयल भी बहुत कम।
अब इसमें जब पक जाएगा बंद कर देंगे और थोड़ा सा मिल्क डाल देंगे उसमें। टू स्पून्स एनफ है। और मिल्क बॉइल्ड मिल्क लेना, रॉ मिल्क नहीं। और इसको हम नहीं पकाएँगे क्योंकि मिल्क फट जाएगा, इसीलिए उसको मिल्क डाल के ही हम बंद कर देंगे। इसमें जो लोग मिल्क नहीं खाते उन लोगों को भी मैं बता दूँ कि इसमें मिल्क का फ्लेवर नहीं आता। इसमें बस लहसुन का बहुत स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आता है और बहुत टेस्टी लगता है। सो, यहाँ पे मैं और एक रेसिपी बना रही हूँ, वो है रायता। दही लिया है मैंने और खीरा लिया है, कुकुम्बर लिया है, कोई खीरा ककड़ी भी बोलते हैं इसको। तो इसको हम ग्रेट करके इसमें डाल देंगे दही में। बहुत टेस्टी रायता बनता है ये। आप लोग ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। और इसमें मैंने धनिया पत्ता डाला है, हरी मिर्च डाला है। आप जितना तीखा खाना चाहते हो उसी के हिसाब से आप बनाना। और इसमें मैंने अनियन डाल दिया है। एक साथ मैं सारे डाल रही हूँ। अनियन का थोड़ी देर बाद जो टेस्ट आता है वो मुझे अच्छा लगता है कि किस किस को वो पसंद नहीं है। और आप किसी भी साइज़ में, किसी भी शेप में काट के डाल सकते हो। इसमें नमक डाल दिया और इसको मिक्स करके इसमें एक छोंक डालेंगे हम। छोंक सिंपल सा एक तड़का डालेंगे तो हल्का सा ऑयल, मस्टर्ड सीड्स और और करी पत्ता डालेंगे। आप चाहे तो मिर्ची डाल सकते हो, हरी मिर्च इसमें भी, लेकिन मैंने काट के डाला है इसीलिए मैं नहीं डाल रही हूँ। और इसमें बहुत ही अच्छा एक साउथ इंडियन स्मेल आएगा, उसी के लिए हम तड़का डाल रहे हैं। और कुछ मसाला नहीं डालना क्योंकि नॉर्मली तड़का डाल रहे हो तो दिस इज़ एनफ, इसीलिए मैं कुछ जीरा पाउडर वगैरह कुछ नहीं डाल रही हूँ, ऐसे ही मैं बना रही हूँ। ये एक डिफरेंट मतलब रायता जैसा है, आप ज़रूर ट्राई करना और मुझे बताना कैसा लग रहा है। इसमें से थोड़ा सा पानी निकल जाएगा तो और ज़्यादा मतलब कंसिस्टेंसी सही आ जाता है। आप चाहे तो और ज़्यादा दही भी डाल सकते हो। तो ये बन गया मेरा और एक साइड आइटम। सो यहाँ पे मैंने प्रेशर कुकर लिया है, मैं बनाऊंगी दाल। थोड़ा सा ऑयल लिया है हल्का सा, मैं एक साथ डायरेक्ट ही कुक कर दूंगी क्योंकि वो इजी रहता है और मुझे टेस्टी भी लगता है। सो इसमें मैंने लिया है मस्टर्ड सीड्स, ज़ीरा और लहसुन डाल दूंगी मैं। छिलका हमेशा निकाल के ही यूज़ करना, छिलका पेट के लिए अच्छा नहीं होता, डाइजेशन के लिए। और ग्रीन चिली डाला है मैंने, टमाटो डाल दूंगी, हल्दी भी डाल दूंगी इसमें। एक साथ थोड़ा सा फ्राई करूंगी, दाल में ज़्यादा ऑयल नहीं डालना, थोड़ा सा फ्राई करके उसमें फिर मैं दाल ऐड कर दूंगी। ज़्यादा हमें टमाटो को नहीं पकाना है। थोड़ा सा मैंने चिली पाउडर ऐड किया है, कलर भी अच्छा आता है और टेस्ट भी अच्छा लगता है मुझे। और इसमें मैंने डाल दिया दाल।
धो के डाला है मैंने। ये तुअर की दाल है। अब ऐड कर देंगे नमक और धनिया और इसको डायरेक्ट ही मैं तीन सीटी लगा लूँगी। इससे क्या है, दाल का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है और मतलब बहुत जल्दी भी पक जाता है। आप ज़रूर ट्राई करना ये डायरेक्ट कुकिंग वाला, अगर नहीं करते हो तो। सो देखिए, यहाँ पे दाल रेडी है। मुझे थोड़ा दानेदार दाल बहुत पसंद आता है और आप चाहे तो और ज़्यादा पका सकते हो, लेकिन बहुत अच्छी तरह से पक गया है, जैसे कि पूरा दाल फ्राई की तरह। ये बहुत टेस्टी लगता है। और यहाँ पे मैं मसाला रेडी कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने लिया है अदरक, लहसुन, प्याज और ग्री सॉरी रेड चिली मैंने लिया है कलर के लिए। तीखा वाला भी मैंने लिया है, तीखा अच्छा लगता है। और साबुत धनिया और साबुत जीरा लिया है। इसको पीस के हम एक मसाला बना लेंगे और इसमें मैं बनाऊंगी मटर कद्दू, जिसको आप पम्पकिन बोलते हो, और आलू की सब्ज़ी। सेम प्रेशर कुकर मैंने लिया है, उसको मैंने धो दिया है थोड़ा सा दाल दूसरे जगह रख के। तो इस, ये भी मैं डायरेक्ट कुक करूँगी। इसमें मैं ले रही हूँ मस्टर्ड ऑयल। डायरेक्ट कुक करने से जल्दी होता है, पहले बॉईल करो फिर बनाओ, मतलब मुझे तो ज़्यादा टाइम लगता है। सो एक साथ बनाने से उसका जो रसा होता है वो सब्ज़ी के अंदर तक भी जाता है और ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। जैसे कि आप देख रहे हो अच्छे से बन भी रहा है। सो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी डाल के फिर टमाटो डाल दिया है। उसको थोड़ा सा हम चला देंगे, ज़्यादा हमें टमाटो को नहीं पकाना। फिर उसमें हम मसाले का जो पेस्ट हमने बनाया था उसमें दो चम्मच, बड़े चम्मच डाल देंगे और उसको भुनेंगे मसाले को। मैं ये मसाला एक साथ बना देती हूँ आठ दस दिन के लिए स्टोर करने के लिए, जैसे कि मैंने दो चम्मच ही डाला है, बाकी एक्स्ट्रा मैं फ्रिज में रख दूँगी ताकि सुबह मेरे हस्बैंड के लिए मैं जब लंच रेडी करती हूँ तो मुझे बहुत हड़बड़ी रहती है, तो तब मसाला रेडी करो, लहसुन का छिलका निकालो, ये सब नहीं होता, तो मुझे सब रेडी रखना होता है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा रेड चिली पाउडर डाल दिया है कलर के लिए और टेस्ट के लिए भी। तो मसाले को हम अच्छे तरह से भुनेंगे, जैसे कि थोड़ा थोड़ा तेल निकल रहा है, आप देख रहे हो, बहुत अच्छे तरह से भुनना है। और जब सब्ज़ी वब्जी बना रहे हो तो थोड़ा अच्छे से तेल डालना। बहुत लोग बोलते हैं कम तेल से बनाते हैं, वो कम तेल से इतना टेस्ट नहीं आता सब्ज़ी का। ज़्यादा भी नहीं डालना, लेकिन जैसे मसाला भुनेंगे वैसा वैसा डालना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने सारा सब्जियाँ डाल दिया है, मटर डाल दिया है और नमक डाल दिया है। उसको थोड़ा सा भुनेंगे बस, थोड़ा सा मिक्स जैसे करेंगे, ज़्यादा नहीं करना क्योंकि मसाला ऑलरेडी फ्राई हो गया है।
और इसमें हम डाल देंगे पानी और धनिया पत्ता डाल के हम प्रेशर लगा लेंगे और इसमें से मैं दो सीटी लगाने से सारे अच्छे से पक जाएँगे। ज़्यादा मटर गल गल जाता है, छिलका निकल जाता है तो वो इतना अच्छा टेस्ट नहीं आता, मुझे अच्छा नहीं लगता, कलर नहीं आता, इसीलिए मैंने दो सीटी लगाया है। और ये देखिए उसमें से पम्पकिन को थोड़ा सा मैश कर देना तो जो ग्रेवी है वो थोड़ा सा थिक लगेगा और अच्छा लगता है और बहुत टेस्टी लगता है। और आप कभी ये वाला मसाला भी ट्राई करना, जैसे जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, अदरक लहसुन पेस्ट डाल के भी बहुत लोग बनाते हैं, लेकिन हमारे यहाँ ज़्यादातर मतलब यही मसाला यूज़ होता है। इसमें आप कुछ मतलब सारे सब्जी के लिए अलग-अलग मसाले भी ऐड करना पड़ता है। और शाम का टाइम है, मैं थोड़ा गई थी डॉक्टर के पास, और मेरा तबीयत थोड़ा ठीक नहीं था तो डॉक्टर का सेकंड चेकअप था मेरा, तो वो इसके लिए मैं रेडी हो, हम रेडी होके ये निकल रहे हैं। और ये देखिए, ये है मेरा रात के बारह बजे का सीन घर का। और मैडम, रिशु मैडम क्या कर रही हैं, उनको नींद नहीं है और मेरा बेंगल्स का बॉक्स उसको मिल गया तो वो खेलने लगी है। बारह बज गए थे। सो ये है आज का ब्लॉग, कैसा लगा आप ज़रूर बताना। और जो जो मेरे वीडियोस देख रहे हो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताना। Thanks for watching. ऐसे ही आप मुझे प्यार देते रहो, आगे मैं और वीडियो लेके आऊँगी। Till then bye bye.